हेलो फ्रेंड्स, मैं अनुपम, आप सभी का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में सूजी की idli बनाएंगे। idli तो सभी को बहुत पसंद आती है, चाहे वो साउथ इंडियन हो या फिर नॉर्थ इंडियन, और बनाने में भी आसान है। किसी भी समय आप बना सकते हैं, नाश्ते में भी बना सकते हैं या फिर डिनर में बना सकते हैं। चलिए बनाते हैं दोस्तों। रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आपको मेरे वीडियोज़ हेल्पफुल लग रहे हैं तो Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर क्लिक कीजिए, जिससे आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए idli बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए सबसे पहले एक बड़ा बाउल ले लेते हैं। हमने बड़ा बाउल ले लिया। अब हम तीन कटोरी सूजी ले लेते हैं। देखिए, हमने तीन कटोरी सूजी ले ली है। अब हम उसी कटोरी से डेढ़ कटोरी दही ले लेते हैं। जितनी सूजी लेना है उससे आधी दही लेना है। दही खट्टा नहीं होना चाहिए और सूजी भी नॉर्मल लेना है, रोस्टेड नहीं लेना है सूजी। अब हम दोनों चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखिए, हमने मिक्स कर लिया। अब हम उसी कटोरी से पानी ले लेते हैं। पानी भी नॉर्मल लेना है, गर्म या ठंडा पानी नहीं लेना है। थोड़ा थोड़ा पानी डालते रहना और फेंटते रहना है, जिससे लम्स ना आए। ये idli खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और बनाने में भी आसान है। अब हम फिर थोड़ा सा पानी ऐड कर लेते हैं, फिर अच्छे से फेंट लेते हैं। अब हम फिर उसी कटोरी से एक कटोरी पानी ले लेते हैं। अब हम फिर थोड़ा सा पानी ऐड कर लेते हैं। इस बैटर को बनाने के लिए सही रेशियो है, जितनी आप सूजी ले रहे हैं उसी बर्तन से आधी दही लेना है और उसी बर्तन से ही दो भाग पानी लेना है। हमने इतना पानी एक्स्ट्रा डाल दिया है, इसलिए हमारा बैटर थोड़ा सा पतला दिख रहा है, क्योंकि हमें सही रेशियो नहीं पता था। हमने पहली बार सूजी idli बनाई है, ऐसे तो चावल की idli बहुत बार बना चुके हैं। अब हम बैटर को एक डिब्बे में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब बैटर बनाने के बाद सही रेशियो पता चल गया है हमको। अब हम थोड़ी सी सूजी और ऐड कर लेते हैं, जिससे परफेक्ट बैटर तैयार हो जाए। अब हम फिर अच्छे से मिक्स कर देते हैं। ये idli हम बिना सोडा और बिना बेकिंग पाउडर और बिना ईनो के बनाएंगे, इसलिए हम डिब्बे को बंद करके फर्मेंट कर लेते हैं बैटर को। इसको गर्म जगह पे या फिर धूप में रख देना है चार पाँच घंटे के लिए, जिससे अच्छे से फर्मेंट हो जाए। हमने धूप में रख दिया था। देखिए, हमारा बैटर फर्मेंट हो गया है। चार पाँच घंटे के लिए रख दिया था। देखिए कितना अच्छा फूल गया है ये, कितना अच्छा परफेक्ट बैटर तैयार हो चुका है और सूजी भी फूल चुकी है और गाढ़ा भी हो गया बैटर हमारा।
ऐसा ही बैटर होना चाहिए idli के लिए। अब हम थोड़ा सा नमक ऐड कर लेते हैं। एक छोटी चम्मच नमक हमने ऐड कर लिया है। एक छोटी चम्मच सरसों के दाने ले लिए हैं। दो हरी मिर्च ले लिया है कट करके। थोड़ी सी सब्ज़ियाँ ऐड कर लेते हैं। जो भी सब्ज़ियाँ आपको पसंद हो वो ऐड कर सकते हैं बैटर में, या फिर ऐसे बना सकते हैं idli, ऐसे भी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। अब हम थोड़ी सी लोबिया डाल देते हैं कट करके। दो टमाटर कट करके ले लिया है हमने। दो प्याज ले लिया है कट करके। एक शिमला मिर्च ले लिया है कट करके। अब हम अच्छे से बैटर में मिक्स कर देते हैं सब्जियों को। सब्ज़ियाँ ऐड करने से बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है idli के अंदर और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। बच्चों को तो बहुत ही पसंद आती हैं, बड़ों को भी अच्छी लगती हैं। अब हम idli में और अच्छा फ्लेवर लाने के लिए दो चम्मच चने की दाल ले लेते हैं सोख की हुई और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है idli के अंदर। देखिए ऐसा बैटर होना चाहिए। अब हम idli बनाने के लिए idli मोल्ड ले लेते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो मैं ऐसे भी बताऊंगी बनाने के लिए idli. अब हम अच्छे से ग्रीस कर लेते हैं। तेल या फिर घी से ग्रीस कर लेना है, जिससे idli निकालते समय आसानी से निकल आए और चिपके नहीं मोल्ड में। ऐसे ही सभी मोल्ड हम ग्रीस कर लेते हैं। देखिए हमने सभी मोल्ड ग्रीस कर लिया है। अब हम एक मोल्ड को ले लेते हैं और बैटर को मोल्ड में डाल देते हैं। ऐसे ही सभी मोल्ड भर लेना है बैटर से। देखिए हमने idli मोल्ड को भर लिया, ऐसे सभी idli मोल्ड भर लेना है। और हमने पहले से ही बर्तन को रख दिया था गर्म होने के लिए पानी डाल के। देखिए पानी भी गर्म हो चुका है। अब हम सभी idli मोल्ड रख देते हैं स्टीम होने के लिए। अब हम ढक देते हैं। ढक के 10-15 मिनट तक स्टीम करना है लो मीडियम फ्लेम पे, जिससे अच्छे से पक जाए। देखिए 10-15 मिनट हो चुके हैं। अब हम चेक कर लेते हैं। देखिए कितनी अच्छी idli फूली है। अब हम चेक कर लेते हैं चाकू से। देखिए हमारा चाकू एकदम क्लीन निकला है, इसका मतलब idli पक चुकी है। अब हम निकाल लेते हैं idli को और थोड़ी देर ठंडी होने के लिए रख देते हैं। अब हम बिना मोल्ड के भी idli बना लेते हैं। उसके लिए एक कढ़ाई ले ली है और एक रोटी स्टैंड ले लिया है। अब हम एक गिलास पानी डाल के पानी को गर्म होने के लिए गैस पर रख देते हैं। तब तक हम कटोरियों को ग्रीस कर लेते हैं। हमने छोटी-छोटी कटोरियाँ ले ली हैं। अब हम तेल से अच्छे से ग्रीस कर लेते हैं। देखिए हमने ग्रीस कर लिया है। अब हम बैटर को कटोरियों में डाल देते हैं। तीन चौथाई भाग ही भरना है, फुल नहीं भरना। अगर फुल भर देंगे तो ये फूलेंगी तो बाहर निकल जाएगा। ऐसे ही सभी कटोरियाँ भर लेना है। देखिए हमारा पानी भी गर्म हो चुका है। अब हम कटोरियों को स्टैंड पे ऐसे रख देते हैं।
अब हम ढक्कन लगा देते हैं और 10-15 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। लो मीडियम फ्लेम पे इनको स्टीम कर लेते हैं। अब हम चेक कर लेते हैं। देखिए हमारी idli फूल चुकी हैं और पक भी गई हैं। चाकू एकदम क्लीन निकल आया है। अब हम इनको निकाल लेते हैं और ठंडी होने के लिए रख देते हैं। अब हम idli से खाने के लिए चटनी बना लेते हैं। उसके लिए हमने एक पैन ले लिया है और सोक की हुई चने की दाल ले लिया है। अब हम इसको अच्छे से रोस्ट कर लेते हैं। थोड़ा सा ऑयल डाल देते हैं और अच्छे से रोस्ट कर लेते हैं। ये चटनी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। देखिए हमारी दाल अच्छे से रोस्ट हो चुकी है, कलर चेंज हो चुका है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं और ठंडी होने के लिए रख देते हैं। देखिए हमारी दाल ठंडी हो चुकी है। अब हम मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। थोड़े से और मसाले ऐड कर लेते हैं। हमने लाल मिर्ची भिगो के रख दी थी, इसके बीज निकाल के भिगो दिया था। अब हम पानी डाल देते हैं। थोड़ी सी कड़ी पत्ती ले लेते हैं। थोड़े से पुदीना के पत्ते ले लेते हैं और टेस्ट अकॉर्डिंग नमक ले लेते हैं और एक छोटी चम्मच जीरा ले लेते हैं और थोड़ा सा दही ले लेते हैं, इससे टेस्ट बढ़ जाता है चटनी का। अब हम अच्छे से पीस लेते हैं चटनी को। देखिए हमने चटनी पीस ली है। अब हम एक कटोरी में ट्रांसफ़र कर लेते हैं चटनी को। देखिए कितनी अच्छी चटनी पिस चुकी है। अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च हो तो उससे कलर बहुत अच्छा आता है। अगर आपको कलर वाली चाहिए तो कलर भी डाल सकते हैं चटनी में। देखिए कितनी अच्छी चटनी लग रही है। अब हम चटनी को और टेस्टी बनाने के लिए तड़का लगा देते हैं। उसके लिए हमने एक चिमचे में तेल गरम कर लिया है। अब हम सरसों के दाने और हींग डाल देते हैं और तड़कने देते हैं और चटनी में डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखिए हमने मिक्स कर लिया है, कितनी सुंदर चटनी लग रही है। हमारी idli भी ठंडी हो चुकी है। अब हम मोल्ड से निकाल लेते हैं। ऐसे दबा के निकाल लेना है idli को। देखिए कितनी सॉफ्ट और कितनी स्पंजी idli बनी है। ऐसे ही सभी idli निकाल लेते हैं। अच्छे से प्रेस करके निकाल लेना है। देखिए हमने सभी idli निकाल लिया है। अब हम कटोरी वाली भी idli निकाल लेते हैं। देखिए ये भी कितनी फूली और कितनी स्पंजी बनी है और निकालने में भी कितनी आसानी हो रही है। ऐसे ही सभी idli निकाल लेते हैं। ये idli खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। आपको हम idli दिखाते हैं, ऐसे भी idli खा सकते हैं या फिर फ्राई करके खा सकते हैं। देखिए कितनी स्पंजी और कितनी सॉफ्ट idli बनी है।
देखिए सभी idli एकदम स्पंजी और सॉफ्ट हैं। देखिए दबाने से फिर वैसी ही हो जा रही हैं, कितनी स्पंजी लग रही हैं। अब हम इनको फ्राई कर लेते हैं। उसके लिए हमने दो छोटे चम्मच तेल ले लिया है और तेल को गर्म होने देते हैं। तेल भी गर्म हो चुका है। अब हम एक छोटी चम्मच मेथी दाना डाल देते हैं तेल में, थोड़े से राई दाना डाल देते हैं और चटकने देते हैं अच्छे से। अब हम थोड़ी सी करी पत्ती डाल देते हैं और अच्छे से पका लेते हैं। देखिए हमने अच्छे से पका लिया है। अब हम idli डाल देते हैं पैन में। ऐसे ही सभी idli डाल देना है पैन में जिससे फ्राई हो जाए। फ्राई idli खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। अब हम उलट देते हैं। उलट पलट के अच्छे से सेक लेना है idli को। देखिए हमारी idli में कितना अच्छा कलर आ गया है। अब हम थोड़ी देर और उलट पलट के सेक लेते हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आ चुका है और क्रिस्पी दिखने लगी हैं। अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आया, कितनी सुंदर दिख रही हैं। आप लोग भी ट्राई कर सकते हैं। आपको हम एक idli दिखाते हैं। देखिए कितनी सॉफ्ट और कितनी स्पंजी बनी है और सब्जियां भी कितनी क्रंची दिख रही हैं। आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अपने फैमिली मेम्बर और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। आपको अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।